दोस्तों सबसे पहले आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel CrazyGyaan पर। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आपके पास एक एंड्रॉइड फोन है और आप सभी के एंड्रॉइड फोन में google play store है ना, तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को google play store की एक ऐसी खुफिया ट्रिक के बारे में बताने वाला हूं जिस ट्रिक का इस्तेमाल करके आप सभी को 100% मजा आने वाला है। दोस्तों जब भी आप google play store से किसी भी गेम को या फिर किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं तो उस गेम को या फिर उस एप्लीकेशन को, चाहे वो कितनी बड़ी भी गेम क्यों ना हो, कितनी बड़ी एप्लीकेशन क्यों ना हो, उसको डाउनलोड करने के लिए आप सभी के पास इंटरनेट होना जरूरी है। तभी उस गेम को या फिर उस एप्लीकेशन को google play store से आप अपने फ़ोन में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास इंटरनेट ना हो तब दोस्तों आप उस गेम को या फिर एप्लीकेशन को google play store से तो डाउनलोड बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को यही सिखाने वाला हूं कि किस तरीके से आप google play store से बिना इंटरनेट के किसी भी गेम को या फिर किसी भी एप्लीकेशन को, चाहे उसका साइज कितना भी बड़ा क्यों ना हो, उसे आप अपने फोन में बिना इंटरनेट के डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को यही सिखाऊंगा। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि किस तरीके से google play store से बिना इंटरनेट के, विदाउट इंटरनेट के आप अपने फोन में किसी भी गेम को या फिर किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, तो चलिए अब जल्दी से करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो चलिए अब मैं आपको जल्दी से बता देता हूं कौन सी ट्रिक है जिसकी मदद से आप google play store से किसी भी गेम को या फिर किसी भी एप्लीकेशन को बिना इंटरनेट के आप अपने फोन में डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फ़ोन में हमारा जो इंटरनेट है खत्म हो जाता है, हम यूट्यूब पे वीडियो वगैरह देख लेते हैं, जिसके चलते हमारा जो इंटरनेट होता है हमारे फ़ोन में खर्च हो जाता है, या फिर हम गेम वगैरह खेल लेते हैं तो हमारा जो इंटरनेट है वो खत्म हो जाता है। और अचानक से हमें याद आता है कि हमें अपने फ़ोन में ये गेम डाउनलोड करनी थी या फिर ये एप्लीकेशन डाउनलोड करनी थी, लेकिन हमारे फ़ोन में हमारा जो इंटरनेट है वो खत्म हो चुका होता है। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से अगर आपके फ़ोन में आपका इंटरनेट ना हो या फिर आपके फ़ोन में इंटरनेट खत्म हो जाए तो किस तरीके से आप अपने फ़ोन में किसी भी गेम को या फिर किसी भी एप्लीकेशन को, चाहे वो कितनी बड़ी क्यों ना हो, उस गेम को, उस एप्लीकेशन को आप अपने फोन में google play store से बिना इंटरनेट के डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस सेटिंग के बारे में बताने से पहले सबसे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक आप जरूर से कर दीजिए। इसके बाद जिन्होंने भी चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को भी आप जरूर से SUBSCRIBE कर लीजिए। बगल में आप सभी को घंटी के ऊपर क्लिक करके ऑल के ऊपर आप सभी को सेट कर लेना है। इस वीडियो के कमेंट में आप सभी को एक छोटा सा कमेंट भी लिख देना है और कमेंट करके आप सभी को बताना है कि ये जो सेटिंग है आप सभी को कैसी लगी। तो चलिए अब मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ कौन सी सेटिंग है, कौन सी ट्रिक है जिसकी मदद से आप google play store से किसी भी गेम को या फिर किसी भी एप्लीकेशन को आप अपने फोन में बिना इंटरनेट के डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको इस ट्रिक के बारे में सब कुछ समझा देता हूं। दोस्तों इस ट्रिक को करने के लिए आप सभी के पास एक दूसरा एंड्रॉइड फोन भी होना जरूरी है, ठीक है। ये एंड्रॉइड फोन आप सभी के दोस्त का हो सकता है या फिर आपके घर में कोई दूसरा फोन है, आपके भाई का या फिर किसी का भी फोन है। तो आप सभी के पास अगर एक दूसरा एंड्रॉइड फोन है तो आप सभी अपने एंड्रॉइड फोन में google play store को ओपन कर लीजिएगा, यानी दूसरे वाले फोन में आप सभी को google play store को ओपन कर लेना है और आप सभी को अपने पहले वाले फोन में यानी आपके फोन में भी google play store को ओपन कर लेना है। अब जैसे ही आप दोनों फोन में google play store को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप सभी को पहले वाले फोन में यानी अपने दोस्त के फोन में या फिर जो भी आपके पास दूसरा फोन है उस फोन के google play store में आप सभी को थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आप सभी को माई एप्स एंड गेम के ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप अपने दूसरे वाले फोन में यानी अपने दोस्त वाले फोन में या फिर जो भी आपके पास दूसरा फोन है उस फोन में माई एप्स एंड गेम के ऊपर क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ पर उस फोन में जितने भी गेम होंगे, जितने भी एप्लीकेशन होंगे, वो सारे यहाँ पर आ जाते हैं। अब यहाँ पर इस वीडियो को यहाँ से आप थोड़ा ध्यान से समझ लीजिए। अब मान के चलिए आपके अपने वाले फोन में यहाँ पर इंटरनेट खत्म हो गया और आपको अपने फोन में कोई गेम चाहिए, कोई एप्लीकेशन चाहिए, तो यहाँ पर आप सभी को क्या करना है, यहाँ पर google play store में एक सीक्रेट बटन दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं google play store में एक सीक्रेट ऑप्शन आ चुका है जिसका नाम है शेयर, ठीक है। तो यहाँ पर आप सभी को क्लिक कर देना है। अब इसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो आप सभी को अपने वाले फोन में भी यहाँ पर थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको माई एप्स एंड गेम के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अपने वाले फोन में भी यहाँ पर माई एप्स एंड गेम के ऊपर क्लिक कर दिया है। अब यहाँ पर आप सभी को क्या करना है, इस वाले फोन से इस वाले फोन में किसी भी एप्लीकेशन को बिना इंटरनेट के भेजने के लिए सिंपली आप सभी को दोनों फोन में यहाँ पर शेयर के ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप दोनों फोन में शेयर के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा भी आ चुका है कि नो इंटरनेट कनेक्शन रिक्वायर्ड, यानी आपको किसी भी गेम को, किसी भी एप्लीकेशन को एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में भेजने के लिए आपको इंटरनेट की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ने वाली है। तो यहाँ पर मैं इस वाले फोन से अपने इस वाले फोन पे एप्लीकेशन या फिर गेम को आपको भेज के दिखाता हूँ, क्योंकि मेरे इस वाले फोन पे लगभग सारी एप्लीकेशन है जो इस फोन में, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आप सभी को दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं सेंड के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर इस वाले फोन में रिसीव के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। अगर दोस्तों आप इस वाले फोन से इस वाले फोन पे कोई एप्लीकेशन या फिर गेम भेज रहे हैं तो इस वाले फोन में सेंड के ऊपर क्लिक करना है और इस वाले फोन में आप सभी को रिसीव के ऊपर क्लिक करना है। अगर इस वाले फोन से इस वाले फोन पे आप कोई गेम या फिर एप्लीकेशन भेज रहे हैं तो यहाँ से आपको सेंड करना है और इस वाले फोन पे रिसीव करना है। तो यहाँ पर मैं इस वाले फोन में रिसीव कर देता हूँ और यहाँ पर चलिए हम ये वाली एप्लीकेशन को हम सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर ऊपर सेंड के ऊपर क्लिक कर देना है। अब इसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों फोन में यहाँ पर प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पर आप सभी को थोड़ा सा वेट कर लेना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे इस वाले फोन में इस वाले फोन का नाम आ चुका है, तो इसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ और इसके ऊपर मैं जैसे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर हमारे दोनों फोन में दोस्तों यहाँ पर जो डिवाइस सर्च है वो यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। अब इसके ऊपर जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे दोनों फोन में यहाँ पर पेयरिंग कोड आ चुका है। तो यहाँ पर मैं इस वाले फोन में रिसीव के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और इसके ऊपर मैं जैसे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाली जो एप्लीकेशन है हमारे इस वाले फोन में भी यहाँ पर डाउनलोड होनी स्टार्ट हो चुकी है, वो भी बिना इंटरनेट के। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिना इंटरनेट के इस वाले फोन में यहाँ पर ये जो एप्लीकेशन है डाउनलोड हो रही है। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे कि मेरे दोनों फोन में इंटरनेट ऑन है, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल भी इंटरनेट का यूज नहीं हो रहा। अगर आपके फोन में इंटरनेट नहीं भी रहेगा ना तो भी दोस्तों यहाँ पर ये जो एप्लीकेशन है दूसरे फोन में सेंड हो जाएगी। तो यहाँ पर इंटरनेट बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, आपके फोन में इंटरनेट नहीं भी होगा तो भी दोस्तों ये जो ऑप्शन है बिल्कुल अच्छी तरीके से काम करेगा। अब आप सोचेंगे कि ये जो काम है हम शेयर it की मदद से भी कर सकते हैं, लेकिन शेयर it की मदद से जब भी आप कोई बड़ी गेम या फिर बड़ी एप्लीकेशन भेजते हैं ना तो बीच में रुक भी जाता है, साथ ही में वायरस आने का डर होता है और वो वेरीफाइड भी नहीं होता। लेकिन अगर आप किसी भी गेम को, किसी भी एप्लीकेशन को google play store से एक फोन से दूसरे फोन में सेंड करते हैं तो वो जो गेम है, वो जो एप्लीकेशन है पूरी तरह से सेंड भी होगा, बिल्कुल भी रुकेगा नहीं। साथ ही में उस गेम में, एप्लीकेशन में कोई भी वायरस भी नहीं होगा और वो जो गेम है, वो जो एप्लीकेशन है पूरी तरीके से google play store से वेरीफाइड भी होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो गेम है ट्रांसफर होने वाला है। तो चलिए हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो एप्लीकेशन है हमारे इस वाले फोन में आ चुका है। तो सिंपली अपने इस वाले फोन में आप सभी को इंस्टॉल के बटन पर क्लिक करना है और वो जो गेम है, वो जो एप्लीकेशन है आपके दूसरे वाले फोन में इंस्टॉल हो जाएगा। तो इस तरीके से आप किसी भी गेम को, किसी भी एप्लीकेशन को आप एक फोन से दूसरे फोन में बिना इंटरनेट की मदद से सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर चलिए मैं इसे आपको ओपन करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से काम कर रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों इस ट्रिक का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। Thank.